नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी ration card धारक हैं, यानी कि आपने भी ration card बनवाया हुआ है, तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी लेकर हाजिर हो चुके हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि सरकार द्वारा फ्री राशन दिया जा रहा है, जिसमें गेहूं, चावल, अनाज, चने इत्यादि फ्री में ही वितरित किया जा रहा है। लेकिन दोस्तों, हाल ही में सरकार द्वारा दो सौ पचास रुपये ration card धारकों को मिल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, यह कोई फेक जानकारी नहीं है, यह रियल जानकारी है। किस प्रकार से दिए जा रहे हैं, किन व्यक्तियों को दिए जा रहे हैं, वह सभी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहा हूं। दोस्तों, अगर आपके पास भी तीनों कार्ड में से कोई भी ration card है तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर वॉच करिएगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे निवेदन करता हूं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ration card के लाभार्थियों के लिए खुशखबरी जारी हो चुकी है। केंद्र सरकार देश के कई बड़े राज्यों में फ्री में ही राशन दे रही है। दोस्तों, यह सरकार द्वारा चार महीने का ऐलान किया गया था, जो कि मार्च 2022 तक निर्धारित है, यानी कि अगले महीने भी आपको फ्री में ही राशन दिया जाएगा। साथ ही दोस्तों, अब इसी तर्ज पर कई राज्यों में मुफ्त अनाज दिया जा रहा है, चने दिए जा रहे हैं और दोस्तों चावल दिए जा रहे हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश में। वहीं इसके तहत दोस्तों दिल्ली एनसीआर में भी one nation one ration card योजना लागू होने के बाद दूसरे राज्यों के लोगों को भी फ्री में राशन देना शुरू हो चुका है। दोस्तों, one nation one ration card से बहुत फ़ायदा मिलता है। दोस्तों, अगर आप किसी अदर राज्य से हैं और किसी अदर राज्य में आप काम करने गए हैं, सपोज that जैसे कि आप उत्तर प्रदेश में रहते हैं और आप हरियाणा राज्य में कार्य कर रहे हैं, हरियाणा राज्य में आप गए हुए हैं, तो दोस्तों आपको वहीं पर ही आपके one nation one ration card के अंतर्गत फ्री में ही राशन दिया जाएगा।
वैसे दोस्तों, one nation one ration card के अंतर्गत आप पूरे भारत में कहीं पर भी राशन ले सकते हैं। वहीं इसके अलावा दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि यूपी में यानी कि उत्तर प्रदेश में, बिहार में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, महाराष्ट्र में, झारखंड में पहले से ration card नहीं होने के बावजूद फ्री में राशन दिए जा रहे हैं। यानी कि जिन व्यक्तियों के पास ration card भी नहीं है उनको भी फ्री में राशन अब हाल ही में दिया जा रहा है। लेकिन दोस्तों, जिन व्यक्तियों के पास ration card है उनको प्रति माह दो सौ पचास रुपये भी दोस्तों बैंक खाते में दिए जा रहे हैं। अब यह किस प्रकार से दिए जा रहे हैं और किन व्यक्तियों को दिए जा रहे हैं उसके बारे में हम यहाँ पर जान लेते हैं। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि दोस्तों मुफ्त में किस प्रकार से राशन यहाँ पर मिल रहा है उसके बारे में यहाँ पर जान लेते हैं। दोस्तों, इसके साथ साथ देश में नए ration card के साथ साथ पुराने ration card में नाम जोड़ने और हटाने का भी काम चल रहा है। यानी कि बहुत से व्यक्ति ऐसे हैं जिनके पास राशन तो ration card तो है, लेकिन ration card में से यूनिट कटी हुई है, नाम कटे हुए हैं। सपोज that आपके परिवार में दोस्तों छः सदस्य हैं और छः में से आपके ration card में जो नाम ऐड है वह पाँच का है या फिर चार का है, तो जितना ration card में यूनिट होगी उतना ही राशन आपको दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में प्रति व्यक्ति के लिए पाँच किलो राशन दिया जाता है। यानी कि अगर परिवार में पाँच व्यक्ति हैं तो उनको सीधा दोस्तों पच्चीस किलो राशन दिया जाएगा। हालांकि अदर जो आपका antyodaya ration card है उसके अंतर्गत दोस्तों पैंतीस किलो राशन दिया जा रहा है। लेकिन अगर एपीएल की बात करें, AP Apl ration card की, तो दोस्तों Apl ration card के अंतर्गत पाँच किलो राशन प्रति यूनिट पर दिया जा रहा है। वहीं दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, कुछ व्यक्ति ऐसे हैं जो अपने ration card में अपडेट नहीं करा पाते हैं तो वह राशन से वंचित रह जाते हैं। लेकिन अगर आपका ration card से नाम हट गया है तो आप दोस्तों ration card में नाम जुड़वा सकते हैं। आपका ration card का आधार या बैंक खाते से लिंक दोस्तों होना ज़रूरी है। जी हाँ दोस्तों, आपका अगर ration card आधार कार्ड से फिर बैंक से लिंक नहीं है दोस्तों आपको दो सौ पचास रुपये जो प्रति माह सरकार की तरफ से दिए जा रहे हैं वह आपको नहीं मिल पाएंगे। वहीं दोस्तों उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा, बिहार, झारखंड और यहाँ पर उत्तराखंड और दिल्ली एनसीआर में इस पैन कार्ड को भी अभी हाल ही में लिंक किया गया है। दोस्तों यहाँ पर यानी कि ration card धारकों को सरकार की तरफ से बड़ी सौगात दी जा रही है।
अब दोस्तों, अब हाल ही में सरकार द्वारा जो राशन दिया जा रहा है उसमें तेल और दोस्तों आपका नमक भी शामिल किया गया है, जो कि एक महीने में अब दो बार राशन मिल रहा है। हालांकि पहले दोस्तों राशन जो आपको दिया, दिया जाता था एक महीने में वह एक बार ही दिया जाता था, लेकिन अभी राशन का, राशन जो दिया जा रहा है एक महीने में वह दो बार आपको दिया जा रहा है। यानी कि दोस्तों आप यहाँ पर कह सकते हैं कि आपको यहाँ पर डबल राशन मिल रहा है। दोस्तों डबल राशन आपको यहाँ पर सरकार की तरफ से दिया जा रहा है। वही मैं आपको बताना चाहूँगा कि one nation one ration card के अंतर्गत किस प्रकार से लाभ दिया जा रहा है। तो दोस्तों चलिए एक बार यहाँ पर नज़र डाल लेते हैं, फिर बात करेंगे कि यह जो एक दो सौ पचास रुपये किन किन राज्यों में और किन किन व्यक्तियों को दिया जा रहा है, किस प्रकार से आप यह लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों one nation one ration card के अंतर्गत यहाँ पर बताया गया है कि दिल्ली सरकार की ओर से one nation one ration card योजना के अंतर्गत खाद्यान्न का वितरण अब सभी ई पी ओ एस के माध्यम से लागू किया जा रहा है। अब इसके अंतर्गत जो ration card धारक हैं उनको बिना राशन, बिना कार्ड के भी, यानी कि जो लाभार्थी हैं, जो योग्य हैं, गरीबी गरीब हैं और असंगठित क्षेत्र में कार्य करते हैं, उनको बिना ration card के भी मुफ्त में ही राशन दिया जा रहा है। लेकिन दोस्तों इसके लिए आपका जो कार्ड होगा आधार या बैंक से लिंक होना अनिवार्य है। यानी कि दोस्तों आप किसी भी राज्य में रहते हैं, अगर आप भी चाहते हैं कि आपको राशन भी मिलता रहे और सरकार की जो अलग से सुविधाएं दी जा रही हैं वह भी प्राप्त करें, तो दोस्तों आपको अपना आधार कार्ड और आपका बैंक जो अकाउंट नंबर है यानी कि बैंक खाता है को आपको लिंक कराना होगा, तभी आपको दोस्तों अलग से जो योजनाएं हैं और जो लाभ है वह प्राप्त हो पाएंगे। वहीं दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा अब कि इसके अलावा दिल्ली सरकार ने यह सुविधा दी है कि अगर आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं है या किसी कारणवश आप राशन दुकान तक जाने में सक्षम नहीं हैं, यानी कि आप किसी रोग से ग्रस्त हैं और किसी भी यानी कि आप डीलर तक या फिर राशन की दुकान तक जाने में असमर्थ है, आप चल नहीं सकते हैं, तो दोस्तों आपकी जगह यानी आपके कार्ड पर कोई अन्य भी राशन ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, I hope आप समझ चुके होंगे। अब बात करते हैं कि आपका जो ration card है वह किस प्रकार से आपको राशन दिया जा रहा है और किस प्रकार से आपको लाभ दिया जा रहा है, यानी कि दो सौ पचास रुपये आपको कैसे दिए जा रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि यह लाभ केवल और केवल झारखंड राज्य में दिया जा रहा है, क्योंकि झारखंड के निवासियों को दोस्तों सब्सिडी दी जा रही है।
दोस्तों यह सब्सिडी आपको, अगर आप झारखंड के निवासी हैं तो दोस्तों आप यह लाभ ले सकते हैं। अदर राज्य में भी इस इसको लागू करने के लिए प्लान चल रहा है, प्लान बना बनाया जा रहा है। लेकिन जैसे अदर राज्य में दोस्तों कोई इस तरह की योजना चलाई जाती है तो हम आपको ज़रूर जानकारी देंगे, ज़रूर अपडेट करेंगे। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि किस किस राज्य में यह अपडेट आने वाला है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाले अपडेट आपको सही समय पर मिलते रहे, क्योंकि हम अपने चैनल के माध्यम से आपको सही समय पर सही सटीक जानकारी देते हैं और दोस्तों आगे भी देते रहेंगे। तो I hope आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी और आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा शेयर भी करिएगा। और दोस्तों आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।